हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो आज मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ में एक बहुत ही मज़ेदार और बिल्कुल यूनिक हिट कॉम्बिनेशन रेसिपी जिसमें मैं बनाऊँगी ये पराठा जो कि बहुत ही यूनिक है और ये है sattu paratha. और इसी के साथ मैं बनाना बताऊँगी आप सभी को Baingan ka bharta। बिल्कुल देसी स्टाइल में बनाएँगे इसे और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार कॉम्बिनेशन है फ्रेंड्स। एक बार इसे आप भी अपने घरों पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है बैंगन। तो मैंने यहाँ पे बैंगन लिया हुआ है मीडियम साइज़ का और अच्छे से वॉश करने के बाद में इसमें कट लगा दिया है। और जो कट लगता है ना उसमें आपको लहसुन की कलियाँ डालनी है। तो तीन कट लगाकर मैंने लहसुन डाल दिया इसमें। ये दो बड़े बैंगन लिए हैं मैंने। और अब इसी के साथ हमें लेना होगा टमाटर भी। तो यहाँ पे टमाटर को भी अच्छे से वॉश करने के बाद में इसमें कट्स लगाना है। तो इसके ऊपर हिस्से में ना आपको क्रॉस मार्क लगा देना है, जिससे इसकी स्किन पिल ऑफ हो जाती है और बहुत अच्छे से ये छूट जाता है। अभी यहाँ पे बैंगन को हमें रोस्ट करना है। इस तरह से हमें बैंगन को ना डायरेक्ट फ्लेम पे एक जाली लगाकर रख देनी है और अब इसके ऊपर थोड़ा ब्रश कर देना है। तो मैं यहाँ पे सरसों का तेल ब्रश कर रही हूँ इसे, जिससे ये बहुत अच्छे से स्किन बाहर आ जाती है और अंदर में एक फ्लेवर आता है, जूसी सा टेक्सचर रहेगा और बहुत अच्छा Baingan ka bharta बनेगा। तो इसकी साइड को हमें अलट पलट कर इसे बहुत अच्छे से रोस्ट होने देना है, जब तक इसके ऊपर की स्किन जलकर पूरी अच्छे से ख़त्म नहीं हो जाती। तो यहाँ पे बैंगन हमारा रोस्ट हो चुका है, इसे साइड पे कर लेते हैं और अब टमाटर रख देते हैं और टमाटर को भी इसी तरह से हमें जला लेना है। टमाटर के साथ ही मैं इसमें दो हरी मिर्च भी रख रही हूँ, जिससे बर्न हो जाएगा ना हरी मिर्च, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो हरी मिर्च फ़ौरन हो जाती है, उसको हटा लीजिएगा। उसके बाद जो टमाटर है उसे अच्छे से रोस्ट कर लीजिएगा, जब तक पूरी स्किन उसकी ड्राई नहीं हो जाती। तो यहाँ पे देखें फ्रेंड्स, हमारा बैंगन, हरी मिर्च और टमाटर बहुत अच्छे से रोस्ट हो गया है। तो अभी जब ये ठंडा हो गया है तो मैं इसकी जो स्किन है ना वो उसे पूरा निकाल कर हटा दे रही हूँ। तो इस तरह से आपको भी केयरफुली इसे कर लेना है। तो इस तरह से जब स्किन पूरी हट जाती है तो बैंगन और टमाटर हमारा कुछ इस तरह का तैयार हो गया है। तो यहाँ पे अभी हमें बैंगन को कट कर कर देख लेना है कि ये बिल्कुल साफ़ है, सही है। तो अब इसे हमें एक बोल में ले लेना है और इसका जो पार्ट है ना, पीछे डंठल वाला पार्ट, वो हमें हटा देना है। और अब इसे अच्छे से मैश कर लेना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए बैंगन हमारी बहुत अच्छे से अंदर तक गली हुई है और प्रॉपर रोस्ट हुई है जैसा हमें चाहिए था। साथ ही इसमें टमाटर भी ले लीजिए और जो लहसुन है उसे हाथों से मैश कर लीजिए। और इस तरह से हाथों से मैश करने के बाद में आप मैशर ले लीजिएगा और पूरे बैंगन टमाटर को इकट्ठा अच्छे से मैश कर लीजिएगा। इस तरह से मैश हो जानी चाहिए कि बिल्कुल पल्प सा बन जाइए। तो यहाँ पे लगातार मैंने मैशर से बहुत अच्छे से बैंगन और टमाटर को मैश कर लिया है और ये कुछ इस तरह का हो गया है। इतने टाइम तक बैंगन और टमाटर बहुत अच्छे से ठंडा भी हो जाता है फ्रेंड्स। और ये देखें बिल्कुल अच्छे से मैश हो गया है, इसी तरह का हमें चाहिए था। तो यहाँ पे आपको आलू लेना है। तो मैंने यहाँ पे दो आलू लिया है जिसको मैंने बॉईल कर लिया था और इसको मैश कर कर इसमें डाल दिया है। इसी के साथ बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी प्याज का हरा हिस्सा और इसी के साथ मैं इसमें जो मिर्च हमने जला कर रखी थी वो काट कर डाल रही हूँ। और अब इसमें मैंने प्याज डाली है, दो प्याज मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर कर डाली है। नमक डाल रही हूँ मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग एक चम्मच और ज़ीरा पाउडर आधे छोटे चम्मच।
साथ ही इसमें सरसों का तेल भी डालिएगा, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और एक पंजेंट सा टेस्ट आता है जो सरसों के तेल की वजह से आता है। और अब इसे अच्छे से हाथों से मिला लेना है, क्योंकि हाथों से ही चोखा अच्छे से मिलता है। और ये आलू बैंगन का चटपटा मज़ेदार सा टमाटर वाला चोखा बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स, जो कि सत्तू पराठा के साथ में बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मज़ेदार, ज़बरदस्त सा देसी स्टाइल बैंगन आलू चोखा बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स। तो इसे आप भी एक बार मेरे मेथड से बनाकर देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए इसे बनाकर साइड पे कर लेते हैं और खाने के लिए बनाते हैं सत्तू पराठा। तो पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हमें गेहूँ का आटा लेना होगा। दो कप मैंने ये आटा लिया हुआ है फ्रेंड्स, इसमें मैं अजवाइन डाल रही हूँ बिल्कुल थोड़ा सा, जिससे फ्लेवर आता है बहुत अच्छा सा। और अब इसमें हमें पानी डालना है और नमक डालना है। तो नमक पानी डालकर इसे बहुत अच्छे से हमें गूँथ लेना है और बिल्कुल सॉफ्ट मुलायम सा डो तैयार कर लेना है। यहाँ पे आटे में हमें कोई तेल वगैरह का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि बिना इसके हमें इसको बस गूँथ लेना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं इसका बिल्कुल सॉफ्ट सा डो लगा ले रही हूँ। तो ये देखिए हमारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा मुलायम नरम सा डो हमारा बनकर तैयार हो गया है। इस तरह से जब डो गुथ जाता है फ्रेंड्स, तो इसको ना आपको पंच लगाकर भी गूँथ लेना है, जिस तरह से हम रोटी फुलके चपाती के लिए डो गूँथते हैं। तो इसमें ना एक लचीलापन आ जाता है और डो बहुत अच्छा बनता है। साइड पे कर लेते हैं इसे और अब हम स्टफिंग बनाते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए आपको चॉपर लेना होगा, छोटा चॉपर ले लीजिएगा और उसमें डालिएगा प्याज। तो यहाँ पे प्याज को रफली काट कर मैंने लिया है। तकरीबन मैंने एक से दो छोटी प्याज ली थी और इसी के साथ मैं इसमें हरी मिर्च डाल रही हूँ। दो पीस हरी मिर्च काफ़ी होगा। और इसी के साथ हमें आधा इंच का अदरक का टुकड़ा डालना है, चार पाँच लहसुन की कलियाँ डालनी है और अब इसे ना चॉप कर लेना है। तो चॉपर में बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है फ्रेंड्स, और सारी चीज़ें इकट्ठा चॉप होकर रेडी हो जाती हैं। नहीं तो आप इस कटिंग भी कर सकते हैं, बहुत बारीक बारीक काटना पड़ेगा फिर। तो अब एक बोल ले लिया मैंने और सारा जो हमारा चॉप हुआ हुआ था इंग्रेडिएंट वो हम इसमें डाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही अच्छा बारीक सा चॉपर में चॉप होकर ये चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं। तो अभी मैंने इसे ले लिया और अब हमें यहाँ पे सत्तू लेना होगा, यानी कि भुने हुए चने का आटा। और अब इसमें हमें डालना है अजवाइन और साथ ही थोड़ा सा मंगरेला भी डालिएगा। और इसी के साथ इसमें हमें नमक डालनी है। इन सारी चीज़ों को डालने से ना स्टफिंग बहुत ही मज़ेदार बनती है। अब इसमें हमें आधा लेमन का जूस डालना होगा और अब इसमें हमें सरसों का तेल डालना है एक बड़े चम्मच। अब इसे बिल्कुल अच्छे से हाथों से मिलाकर मिक्स कर देना है। उससे पहले आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ज़रूर डालिएगा। तो ये देखें हमारा बहुत अच्छे से ये सत्तू का स्टफिंग जो है मिलकर तैयार हो गया है। एंड में जब ये पूरा मिल जाता है ना तो इसे हमें थोड़ा सा पानी डालना होगा। तो इस तरह से पानी का छींटा लगाना होता है, पूरा पानी नहीं डालना होता है इसमें, जिससे ये बहुत अच्छे से मिल जाए और इसका टेक्सचर जो है ना वो क्रम्स जैसा हो जाए। तो यहाँ पे सत्तू का जो स्टफिंग बनता है वो इसी तरह से बनाया जाता है। आप इसमें चाहे तो अचार भी डाल सकते हैं और अचार का तेल भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे लेमन जूस डाल रही हूँ क्योंकि लेमन वाला भी बहुत अच्छा बनता है। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से ये मिल गया है और स्टफिंग रेडी हो गई है। देखिए बारीक चॉप करने की वजह से प्याज वगैरह ना इसमें मिल सा गया है और पता नहीं चल रहा है।
अब यहाँ पे हम आटे की तरफ आते हैं जो कि हमारा रेस्ट हो चुका था, उसे दोबारा गूँथ लीजिए जिससे ये लचीला ढलकर बहुत अच्छा सॉफ्ट हो गया है। और अब इसके हमें पेड़े बना लेने हैं। तो इसकी मदद लगेगी आपको सूखे आटे की। सूखे आटे की मदद से इसकी लोइयाँ कट कर लीजिएगा, ना ज़्यादा बड़ी ना ज़्यादा छोटी, मीडियम साइज़ की लोई बना लीजिएगा। और अब इसको मैं आपको बेलना बताऊँगी और इसका पराठा कैसे बनेगा वो दिखाती हूँ। तो सबसे पहले बोर्ड पे हमें वो लोई ले लेनी है और उसको हमें बेल लेना है। बेलने का तरीका यह है फ्रेंड्स कि इसको आपको बिल्कुल पतला और बड़ा बनाना है, बिल्कुल नॉर्मल रोटी जैसा बेलना है। और जब ये इस तरह की बड़ी सी बिल गई है तो हम ये इसे इसके बीचों बीच सेंटर में हमें ना हमारी स्टफिंग डालनी है। तो ये देखें स्टफिंग मैंने सत्तू वाली डाल दी है बीच में, बिल्कुल अच्छे से इवन कर कर डाला है। और अब इसको फोल्ड करने का तरीका यह है कि दो साइड से आपको इसको उठाना है, एक दूसरे पे दबा देना है। बीच में इस तरह से प्रेस करने के बाद में इसकी जो कॉर्नर्स है ना साइड से उसे उठा दीजिए और एक दूसरे के ऊपर रख दीजिए। और ये इवेंचुअली आपका जो शेप है पराठे का वो स्क्वायर बन गया। और अब इसको आपको स्क्वायर ही बेलना है जिस तरह से ये बड़ा बना हुआ है। तो बस थोड़ा सा सूखा फ्लावर लगा लीजिएगा और इस तरह से इसको बढ़ाते जाइएगा हर साइड से, जिससे ये स्क्वायर बनेगा। और स्क्वायर पराठा आपने सत्तू का कभी नहीं खाया होगा, इस तरह से बनाकर देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा बनता है। एक बार बनाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। देखिए बहुत आसानी से हमारा ये स्क्वायर पराठा बिल गया है और अब मैं इसको तवे पे आपको सेक कर दिखाती हूँ। बिल्कुल खस्ता करारा अच्छा सा सिकेगा। तवा गरम कर लीजिए और इसके ऊपर ये पराठा डाल दीजिए और इसकी साइड को चेंज कर दीजिएगा बीस तीस सेकंड बाद में। फिर इसके ऊपर तेल लगाइए या घी लगाइए और तेल या घी लगाकर इसे बहुत अच्छे से सेक लीजिए, बिल्कुल खरा सेकिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, जब अच्छे से सिक रहा है तो ये पूरा फूलने लगता है और बहुत ही अच्छा फूला फूला सा हमारा पराठा बनकर तैयार होता है। तो एक बार मेरे मेथड से फ्रेंड्स ये कॉम्बिनेशन ट्राई कीजिएगा, ये पराठा बहुत ही ज़्यादा खाने में मज़ेदार लगता है। अभी जो मौसम है उस हिसाब से ये सत्तू पराठा बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए दोनों तरफ से बिल्कुल प्यारा गोल्डन सा कलर आ गया है पराठे पे। तो इसी तरह से हमें सारे पराठे को सेक लेना है। बस आप फ्लेम की एडजस्टमेंट समझिएगा, तेज़ आंच पे ही आप इसे फ्राई कीजिएगा, तभी अच्छे से सिकेगा पराठा और खस्ता बनेगा। तो एक बार मेरे कहने पे फ्रेंड्स ये वाला पराठा ट्राई करें अपने घरों पे, सभी को बहुत पसंद आएगा। और साथ में अगर ये पराठा बनाएंगे और साथ में बैंगन का चोखा बनाएंगे तो और भी कमाल का लगता है। आपने लिट्टी चोखा कॉम्बिनेशन ट्राई किया होगा, लेकिन आप इस तरह से ये पराठे के साथ में भी चोखा बनाकर देखिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए हमारा पराठा बहुत अच्छे से सिक गया है, तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो देखा फ्रेंड्स आपने ये सत्तू का पराठा और Baingan ka bharta कितना आसान है बनाना, बहुत ही यूनिक सी रेसिपी है फ्रेंड्स और इसका टेस्ट अमेजिंग है। देसी स्टाइल में बना हुआ ये Baingan ka bharta बहुत ही मज़ेदार लगता है, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें क्योंकि इसके फ्लेवर्स बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। बिल्कुल बेसिक सिंपल चीज़ों से बना हुआ है लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार ये कॉम्बिनेशन बनाइएगा घर पर, सभी को खिलाइएगा और सबके साथ में शेयर भी कीजिएगा रेसिपी को। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को मेरे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की और भी धमाकेदार रेसिपी मेरे चैनल पर डली हुई है फ्रेंड्स, तो अगर आपने नहीं देखी है तो जाए देखें, चैनल विजिट करें, वहाँ पे कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा जो कि उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। रेसिपी अच्छी लगती है प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपना प्यार सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखिएगा।
चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.